यदो एर्बूर्ट कैसे हैं आप आजके इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर में हम देखने वाले рахाई बाक्टिरिया सीरिज में देखेंगे देन कुछ हम हारफुल बैक्टिरिया के बारे में बात करेंगे अगर घ्रीकल्ट्र door करें तो स्वा ट्रोल शुश्य का रूह होता हैuga pó फा एवरठिंग एप्रोदक्शन और सपाइनिकटेक्स प्रोडक्शन आफ कुछ नाफर compatible विटमिंस यह हो गया रोल आप बैक्टेरिया ही में एकर बात करें तो यह रही मेरे बारे में चोटी सी प्रोफाइल यह मेरी है तो चलिए मुव करते हैं लक्चर की तरफ और डिसकस करते हैं economic importance of bacteria के बारे में तो the bacteria are the best known as the causative agent of diseases bacteria को जैसे कि हम लोग जानते हैं कि सबसे यह बहतर तरीके से इसको हम causative agent के रूप में जानते हैं यह diseases को cause करता है but bacteria do not always mean disease तो कहने का मतलब यह है कि bacteria का मतलब यह नहीं होता है कि वह हमेशा diseases cause करेगा कुछ उसके beneficial bacteria भी होते हैं जो useful activity में participate करते हैं many of them are beneficial while several others are neither harmful nor beneficial तो कुछ जो होते हैं बैक्टरिया जो होते हैं beneficial होते हैं और कुछ other bacteria ऐसे भी होते हैं कि वह ना तो harmful होते हैं और ना तो beneficial होते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं beneficial activity के बारे में तो for our life several kind of bacteria are must तो हमारे lifestyle के लिए हमारे life के survival के लिए बहुत सारे bacteria जो होते हैं वो जरूरी होते हैं they are necessary for life on earth for plants which in turn are necessary for animals तो कुछ जो होते हैं वो necessary होते हैं plant के लिए तो कुछ necessary होते हैं animal के लिए here we will discuss the role in various fields तो यहां पर हम बहुत सारे different different various fields में bacteria के activities को discuss करने वाले हैं तो चली हम move करते हैं सबसे पहले देखते हैं agriculture के field में agriculture के field में देख लेते हैं कि bacteria क्या role play करता है सबसे पहले बात करते हम soil fertility के बारे में some of the bacteria remain maintain and increase soil fertility विश बैक्टिरिया ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं maintain करते हैं और increase करते हैं किसको soil fertility को दें ग्रीज्ट ना जन कंटेंट है जे नाइटरोजोन कंटेंट को rester थां पर श्टे करें विजब यह नाइटरीट अनट्रेट करेंगे नां इप्धे cheap करेंगे सीधे नाइटरोजbla तो में अप्टेक करेंगे हुआ जो होते हैं नाइटरोजण को र esf मी these nutrients continuously the soil becomes nitrogen deficit तो अगर यह बैक्ट यह जो नाइट्रोजन जो होते हैं बैक्टिरिया अगर नहीं इसमें रोल प्ले करते हैं तो प्लांट बाद में जाकर कैसे हो जाते हैं नाइट्रोजन डिफिसियंट हो जाते हैं तो बैक्टिरिया जो होते हैं वो नेचर में प्रिजेंट होते हैं इससको अगर हम नेचर की बात करें तो नेचर का फार्मर इसको माना जाता है और यह जैनरली तीन कर्टेग्री में इसको को डिवाइड कर दिया गया है ऐसे बैक्टेडिया को एक अमोनिफाइंग ग Cleria दूसरा जो है नारट्रिफाइंग बैक्टेरिया है और तीसरा जो है नैक्रोजन फिक्सिंग बैक्टिरिया इस पार्ट आफ नाइट्रोजन साइकल यह जो तीनों पार्ट है वो नाइट्रोजन साइकल में पार्टिसिपेट करते हैं सबसे पहले अमोनिफाइंग बैक्टिरिया के अगर हम बात कर लेते हैं कि अमोनिफाइंग बैक्टिरिया क्या होते हैं तो यह बैक्टरिया ऑर पाट जो यह एनिमल्स जो होते हैं उनको क्या करते हैं तोड़ते यह यह ब्रेक करते हैं कहां पर किसमें ब्रेक करते हैं Ammoni Acid और Enzyme में इसको break करते हैं Ammoni Acid are then converted into Ammonia बाद में यह Ammoni Acid जो होता है वो convert कर दिया जाता है Ammonia में by Ammonifying Bacteria Ammonifying Bacteria के द्वारा Ammoni Acid को Ammonia में convert कर दिया जाता है This Ammonia may combine with carbon dioxide बाद में चल करके यह Ammonia जो होता है वो combine करता है carbon dioxide के साथ में और water के साथ में soil में और क्या करता है Ammonium carbonate का farmacet कर लेता है These are based above some plants like cereals as source of nitrogen तो कुछ cereals जो होते हैं cereals crops होते हैं वो बहुत ही important role play करते हैं इस इन बैक्टिरिया को contain करने के लिए जैसे bacillus mycoidis bacillus ramosus and bacillus bulgaris ये तीन बैक्टिरिया जो है वो important bacteria है ammonifying bacteria इनको बोलते हैं another important source of ammonia in the soil is urea तो एक और source होता है ammonia का soil में जो की urea से contain करते हैं तो animal population of world excrete more than 2 lakh tons of urea per day तो animal का जो populations है पूरे worldwide में तो वहाँ पे 2 lakh tons जो होते हैं urea per day ये जा करते हैं excrete करते हैं which is decomposed by bacillus pasturis and sarsini urea तो कुछ bacteria होते हैं जैसे bacillus pasturis और sarsini urea जो होते हैं वो इन इन urea को क्या करते हैं वो डिकम्पोस करने का काम करते हैं तो नाइट्रिफाइंग बैक्टिरिया दूसरा जो होता है तो नाइट्रिफाइंग बैक्टिरिया तो नाइट्रिफाइंग बैक्टिरिया जैसे नाइट्रिफाइंग बैक्टिरिया जो होते हैं वो इस नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कर देते हैं और बाद में इसको प्लांट जो होता है वो uptake कर लेता है इं थर्ड वन nitrogen fixing bacteria the largest edition of nitrogen is by biological fixation process तो सबसे ज्यादा nitrogen जो fix किया जाता है वो biological fixation process के तरह fix किया जाता है through the activity of two type of nitrogen fixing bacteria जहां पे दो टाइप के nitrogen fixing bacteria जो होते हैं participate करते हैं कुछ जो होते हैं free living bacteria होते हैं जो की root नडियूल में पाया जाते हैं कहां पर leguminous plant के और कुछ जो होते हैं वो nitrogen इसी को हम बोलते है nitrogen fixation तो दो टाइप की जो होते हैं एक होता है free living और एक होता है symbiontic तो free living की अगर हम बात कर लेते हैं तो acidobacter, bizyrankia and clostridium यह जो होते हैं free form में पाया जाते हैं कहां पर soil में तो यह जो होते हैं जो nitrogen present होते हैं soil particles के अंदर उनको क्या करते हैं organic compound में change कर देते हैं then symbiotic की अगर हम बात करें तो rhizobium leguminousorum यह है it lives in the roots of plants like pea bean etc तो यह pea bean यह ऐसे plants के इस यह root में पाया जाते हैं nodules are also found in a root of alnus तो और कुछ nodules जो होते हैं वह पाया जाते हैं जैसे alnus, gazurina इन सब में यह पाया जाते हैं then उसके बाद they give nitrogen compound to plant which in turns gives carbohydrate to them तो यह क्या करते हैं plants को nitrogen compound provide करते हैं और बाद में यह nitrogen compound जो plant होते हैं को carbohydrate में change कर देते हैं leguminous plant provide rich nitrogen supply leguminous plants जो होते हैं वह बहुत ही rich source माने जाते है nitrogen supply के लिए even after their death this is called green manure तो बाद में इसको death जब इसकी हो जाती है leguminous plants की तो green manure के रूप में भी उसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं the cereals are grown in rotation with legumes यह cereals जो होते हैं वह rotation में इनको use किया जा सकता है यह हो गई free living on semiotic की बात में second जो है roll up bacteria in industries कुछ bacteria जो होते हैं वह industrial role भी होता है उनका जैसे dairy industries में dairy industries में bacteria such as streptococcus तो streptococcus bacteria streptococcus lactis जो होता है वह क्या करता है करता है milk sugar को milk sugar को किसमे lactic acid जो की coagulation का काम करता है milk protein के और बाद में जाकर कि यही milk कर्ड यगहार्ड और चीज में convert हो जाता है तो इस तरीके से dairy industries में भी bacteria role play करता है कुछ और बैक्टिरियास यहां mention किये गये हैं जो कि dairy industries में use किये जाते हैं then production of organic compound के अगर हम बात करें कुछ organic compound का भी production करता है जैसे fermentation breakdown of carbohydrate in absence of oxygen तो fermentation क्या होता है carbohydrate का breakdown होता है जो कि oxygen के absence में यह process होती है अक्सना बेरियस बैक्टिरिया प्रोड्यूस और लाक्टिक असिड तो कुछ जो बैक्टिरिया होते हैं जैसे lactobacillus लाक्टिक असिड का production करते हैं जैन उसके बाद में इसी टोन का production करते हैं कलस्ट्रीडियम असिटो बुलेरिक्यम तो कुछ ही होगे और गैनिक और गैनिक कंपाउंट्स जो कि बैक्टिरिया प्रोड्यूस करते हैं च्बाद करें तो कुछ बैक्टिरिया फाइवर रेटिंग में भी पाइटिसिपेट करते हैं जहां पिस सापरेशन होता है कार्किस काश्रम और लीफ फाईबर का प्लांट से वो कौन कोंसे बैक्टिरियाज हो सकते हैं कलस्ट्रीडियम और स्यूडोमोनास देन करिंग की अगर हम बात करें तो करिंग में तलीफ आफ टी और टोबैको बीज आफ कॉफी और कोकोवा और कर्ड आफ देर बिटरनेस तो इसमें करिंग में क्या होता है कि जैसे टी हो गया, कॉफी हो गया, बीन हो गया इन सब के जो बिटरनेस जो आती है उसमें ये क्या करते हैं हल्प करते हैं और कुछ बैक्टिरियाज ऐसे होता है जैसे बैसिलस, मेगा थीरियम ये पार्टिसिपेट करते हैं करिंग में स्ट्रिप्टोमाइसीस उसके बाद में कुछ एंटीबियोटिक्स का प्रोड़क्षन कर रहे है जैसे ग्रेमीसीदिन, बैक्टिरियसिन ये हो गए कुछ प्रोड़क्षन आप एंटीबियोटिक्स में पार्टिसिपेट करने वाले बैक्टिरियाज जयन Π्रोडक्टिन बेंगेबने कुछ बैक्तिरिया जो होते हैं वह पर्टिसपेट करते हैं जैसे कलuldade करते हैं तो यह कुछ बात इंड़्स्ट्रीज में जो यूस हो रAH थे बैक्टिरिया उनकी देंट कुछ हम घ्रम अाइब्य। हमें यूर्प करता है बात कर लेते हैं बैक्टिर्या इस तो यूसफिल बीकिक्ट और रभ्लबीक्टीबिक Gerald आप झालत कर लेते हैं मुंऐफूल आक्टिवीटी जी थूरू बैक्टिरिया प्लेश बात करें तो जो बैक्टिरिया होते हैं वह हमेसा क्या करते हैं का काम नहीं करते हैं वह क्या करते हैं कि बेजीटेबल्स फ्रूट मीट इन सब क्या करते हैं खराब होने में भी जो उसकी रोटिंग हो जाती है इस पॉइलज में भी यह पाट मतलब हैल्प करते हैं इसपीसी अब लैक्टोविसलस इस्टेप्टोकॉकस माइक्रोकॉकस प्रोटियस और रिस्पॉइलज फार इस् एक्जो टॉक्सिंस प्रोड्यूज बैडिस वेक्टिया और दकाज़ फूट पाजने तो यह इससे जो कुछ टॉक्षी निकलते इसको बोलते हैं एक्जो टॉक्सिंस यह क्या करते हैं फूट पॉइजनिंग के लिए रिस्पॉंसिबल होते हैं टॉक्स बैक्टिरिया बै drinking water से convert होकर के अन्पोटेबल यानि के नॉन ड्रिंकिंग वाटर में convert हो जाता है तो बात करें तो बैक्टिरिया लाइक इस्टेफाइलो कॉकॉस और यस जो होता है फूड पॉजनिंग में पार्टिसिपेट करता है और डाइरिया और वो मिटिंग जैसे डिजीजेज को यह क स्ब्सक्राइब करें तो इस पाइरोकिट्स के मिम्बर कुछ है वो क्या करते हैं यदे न इसले लिछ लेदर और अर्टिकल्स इन समय जाकर करके क्या करते हैं लग जाते हैं और उनको डैमेज कर देते हैं अगर बात बात करें डनी ना इटरिफिकरिकेशन की तो दी इस नाइट्रोजन में यह कनवर्ट करते हैं इन दिस प्रॉसेश डीकंपोजिशन आप नाइट्राइट्स इंटु आमोनिया और फ्री नाइट्रोजन एक प्लेस अंडर दा इंफ्लुएंस अब बैक्टरिया लाइक बैसिलस स्यूटो मुनास और इसकरिसिया को लाई तो डी सलफूरीति के बात करते हैं तो बैक्टरिया ऐस डी सल्फो और इंटु एसल इंटु हाईट्रोजन सलफाइट में कर देते हैं प्र देन इंटेज पर सेंट में हम बात कर लेते हैं तो इटिजन नोन देट ओर नानइंटी परशंट अफ यूमन डिजीजेज और अबर 10 पर plant disease जो होते हैं bacteria cause करते हैं bacteria causing diseases like tuberculosis microbacterium boris and brucellosis brucella are transmitted through cow milk तो कुछ diseases होते हैं वो bacteria के दौरा cause किया जाते हैं जैसे tuberculosis और पुछ diseases जैसे है brucellosis ये transmit किया जाते हैं cow milk के द्वारा ऑटीलिज्राइंब प्रियुस उस कारछा बीजराइब ग्रसgraduate क क्र मिलाने द्वाट सेट होता है इसयार होता है है तंग से इसमें लाने लगती है डबल बिजन बिजन जो होता है डबल हो जाता है और रेस्पारेटरी पैरालिस जो होती है यह में जो की बैक्टीरिया के दोरा काज होते हैं यहां पर फ्रिया दिए घाएं यह होगये कुछ बैक्टीरिया और उन causes diseases के बारे में यह होगी टोटल एकोनॉमिक इंपोर्टेंस आफ बैक्टिरिया के बारे में तो आई होप आपको पुरा का पुरा इंपोर्टेंस बैक्टिरिया का समझ में आ गया होगा तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें डोंट फागा टू सब्सक्राइब मैं यूटूब चैनल बाइलोजी भाई एसके सर्थ थांक्यू सो मच